Welcome to Tech Study ITI YouTube channel. Electrician theory 2nd year ITI CBT exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। Electrician theory 2nd year part 1 आज से आपके लिए स्टार्ट हो रहा है। आगे आने वाले सारे पार्ट्स इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगे। आप पूरी तैयारी अपनी सीबीटी एग्जाम की इससे कर सकते हैं। आप जिस भी ट्रेड से हैं सारे ट्रेड आपको एक एक करके इस पे मिल जाएंगे। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह से यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, What is the name of the part marked as X in DC generator? DC generator में X के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? यहाँ पे आपको एक इमेज दिया हुआ है और इस तरह से एक पार्ट को X से डिनोट किया है। ये पूछ रहा है क्या है। ऑप्शन ए आपको दिया है armature core, option B brush, option C commutator razor या ऑप्शन डी कम्यूटेटर सेगमेंट। तो ये क्या चीज़ है? ये कम्यूटेटर रेजर है। Option C is the right answer. Commutator razor इस तरह से इस इमेज में आप देख सकते हैं क्या क्या और पार्ट होता है। ये पार्ट है कम्यूटेटर रेजर, ये जो पार्ट होता है ये इंसुलेटेड कॉपर सेगमेंट होता है बेसिकली, ये एंड कैप होता है, ठीक है। ये कंप्लीट असेंबली होती है आपकी कम्यूटेटर की, तो ये कम्यूटेटर रेजर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the name of DC generator? DC generator का नाम क्या है? यहाँ पे आपको एक डीसी जनरेटर दिया हुआ है, ये कौन सा डीसी जनरेटर है ये आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन ए आपको दिया है differential long shunt compound, option B है differential short shunt compound, option C है क्यूमुलेटिव लॉन्ग शंट कंपाउंड या ऑप्शन डी है क्यूमुलेटिव शॉर्ट शंट कंपाउंड। ठीक है, तो डीसी जनरेटर कई टाइप के होते हैं जैसा आपको पता है। बेसिकली होता है, एक होता है सेल्फ एक्साइटेड, एक होता है और दूसरा होता है सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर। उसके आगे कई पार्ट्स होते हैं, वो आपको हम डिस्कस करेंगे, तब तक इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसका सही आंसर है डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड। देखिए लॉन्ग शंट कंपाउंड क्यों है, पहले तो कंपाउंड क्यों है समझ लेते हैं, फिर सारे जनरेटर के पार्ट्स भी समझेंगे। ये देखिए आपका डीसी जनरेटर है बेसिकली, इसमें आप देखिए कंपाउंड क्यों है ये, क्योंकि इसमें सीरीज में भी बाइंडिंग है और शंट में भी है। शंट बाइंडिंग अगर इस तरह से जुड़ती तो इसको हम क्या बोलते हैं, शॉर्ट शंट कंपाउंड, ठीक है। लेकिन चूंकि शंट बाइंडिंग इस तरह से यहाँ पे जुड़ी हुई है तो इसको हम बोलेंगे लॉन्ग शंट कंपाउंड। चलिए डीसी जनरेटर के और जो टाइप होते हैं उनको समझ लेते हैं, तो आपको जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा वो सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए आप, इससे समझिए थोड़ा सा कि डीसी जनरेटर पहले देखिए कितने टाइप के होते हैं, या डीसी मशीन, डीसी जनरेटर होते हैं, फिर जैसा हमने आपको कहा सेपरेटली एक्साइटेड, फिर एक होता है सेल्फ एक्साइटेड। सेपरेटली एक्साइटेड वो जनरेटर होते हैं जिनको हमें सेपरेट किसी सोर्स के थ्रू उन्हें एक्साइट करना पड़ता है, तब वो जनरेटर ऑपरेट होते हैं। इनको प्रायः अभी आम तौर पर यूज नहीं किया जाता है। जो सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर होते हैं इनको यूज किया जाता है। सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर में फिर तीन पार्ट होते हैं, एक शंट एक्साइटेड, एक होता है सीरीज एक्साइटेड, फिर एक होता है कंपाउंड एक्साइटेड, ठीक है।
यहाँ पे जैसे आपने देखा था। कंपाउंड में भी फिर दो प्रकार का होता है, एक शॉर्ट शंट कंपाउंड, एक लॉन्ग शंट, ठीक है। इसमें फिर होते हैं इनके दो टाइप होते हैं, शॉर्ट शंट या लॉन्ग शंट के, क्यूमुलेटिव कंपाउंड या डिफरेंशियल कंपाउंड। तो इसी में हो गया क्यूमुलेटिव शॉर्ट शंट कंपाउंड या क्यूमुलेटिव लॉन्ग शंट कंपाउंड, साथ ही डिफरेंशियल शॉर्ट शंट कंपाउंड या डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड, ठीक है। तो सीरीज जनरेटर क्या होता है बेसिकली, जिस जनरेटर की जो सीरीज बाइंडिंग है वो आर्मेचर के सीरीज में जो कनेक्ट रहता है फील्ड, उसको हम सीरीज जनरेटर कहते हैं। तो इसे इस तरह पे यहाँ देख सकते हैं, ये आपका आर्मेचर है, इसके सीरीज में आप देखिए यहाँ पे कनेक्टेड है जो बाइंडिंग, इसलिए इसको हम फील्ड, इसलिए इसको हम सीरीज बाइंडिंग कहते हैं, सीरीज जनरेटर कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे शंट देखिए आप, शंट वाउंड जनरेटर, इसमें देखिए आर्मेचर जो फील्ड बाइंडिंग है वो पैरेलल में कनेक्टेड है। तो आर्मेचर के जब पैरेलल में कनेक्ट होती है बाइंडिंग, यहाँ पे देखिए आर्मेचर है, इसके पैरेलल में यहाँ कनेक्टेड है, तो वो शंट जनरेटर होता है। ठीक सिमिलरली जो कंपाउंड जनरेटर होता है, कंपाउंड मतलब आप समझ सकते हैं एक मिश्रित टाइप का, इसमें आप देखेंगे शंट बाइंडिंग भी होती है और सीरीज बाइंडिंग भी होती है। मतलब आर्मेचर के सीरीज में जो सीरीज फील्ड होता है और शंट फील्ड जो है आर्मेचर के, आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड होता है, तो इसको हम शंट कंपाउंड जनरेटर कहते हैं या मतलब कंपाउंड जनरेटर कहते हैं बेसिकली। अब इसके जो पार्ट होते हैं उनको आगे देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये क्या है, ये शॉर्ट शंट कंपाउंड हो गया जैसा आपको हमने कहा था यहाँ पे, फिर ये लॉन्ग शंट कंपाउंड, ठीक है। यहाँ पे देखिए शॉर्ट शंट कंपाउंड क्यों है, क्योंकि जो शंट बाइंडिंग है वो आर्मेचर और आर्मेचर के जो बाइंडिंग है उसके पैरेलल में कनेक्टेड है, ठीक है, शॉर्ट शंट। यहाँ पे देखिए ये लॉन्ग शंट कंपाउंड क्यों है, यहाँ पे देखिए आप सीरीज बाइंडिंग के साथ ये कनेक्टेड है और आर्मेचर सीरीज बाइंडिंग इसमें इंक्लूड हो जा रही है कनेक्शन में, ठीक है, तो ये लॉन्ग शंट कंपाउंड हो जाता है। इसके अलावा यहाँ से छोटी सी क्लैरिटी और ले सकते हैं आप। अब इसमें क्या है, क्यूमुलेटिव शॉर्ट शंट कंपाउंड क्या है, इसको देख सकते हैं। यहाँ पे आपका इसका फिगर दिया हुआ है शॉर्ट शंट कंपाउंड, यहाँ पे क्योंकि आर्मेचर के साथ ही शंट कनेक्टेड है तो ये आर्मेचर के पैरेलल में तो हो गया शॉर्ट शंट कंपाउंड। यहाँ पे ये देखिए आपका लॉन्ग शंट कंपाउंड, यहाँ पे जो आपका ये है, अ, शंट, ये आर्मेचर और फील्ड के साथ कनेक्टेड है क्रॉस, तो वो हो गया लॉन्ग शंट कंपाउंड। सिमिलरली इधर डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड और ये डिफरेंशियल शॉर्ट शंट कंपाउंड का फिगर आपको दिया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा कि क्यों यह इस जनरेटर के फिगर को हमने डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड कहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which rule is used to find the direction of induced EMF in DC generator? DC generator में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है?
Option A cork screw rule, option B right hand palm rule, option C Fleming's left hand rule या option D Fleming's right hand rule. इसका सही ऑप्शन आपका है Fleming's right hand rule. DC generator में जो हमारा ईएमएफ होता है इंड्यूस्ड, उसकी दिशा जो ज्ञात करते हैं हम फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम से याद करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो एक बार फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम और फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम आप लोग जरूर क्लियर रखिएगा, इससे हमेशा अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्लेमिंग्स का जो बाएँ हाथ का नियम होता है, अगर आप अपने बाएँ हाथ को इसी शेप में यहाँ पे जैसे दिया हुआ है इस तरह से शेप में रखते हैं, जिससे आपका अंगूठा उसके बगल की इंडेक्स फिंगर यानी तर्जनी उंगली जिसको बोलते हैं, और जो आपकी मिडिल फिंगर होती है बीच वाली उंगली, वो तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो उसमें अंगूठा जो होता है वो आपका मोशन ऑफ the conductor मतलब चालक की गति को दिशा को दिखाता है। साथ ही जो आपकी इंडेक्स फिंगर होती है, अंगूठे के बगल वाली उंगली होती है, वो मैग्नेटिक फील्ड को दिखाती है, और जो आपका बीच वाला उंगली होता है मीडियम मिडिल फिंगर, वो आपका इंड्यूस्ड करंट जो होता है उसकी डायरेक्शन को दिखाती है। ठीक है, तो ये होता है फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which formula is used to calculate the generated EMF in DC generator? DC generator में उत्पन्न ईएमएफ की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है generated EMF equal to phi Z N upon sixty volt, option B है generated EMF equal to phi Z N A upon sixty P volt, option C है generated EMF equal to P P Z N upon sixty five into A volt, या ऑप्शन डी है generated EMF equal to phi Z N upon sixty into P upon A volt. तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा आपका? ऑप्शन डी। हमारा बेसिकली हम लोग इसको लिखते हैं P phi Z N upon sixty A. ठीक है, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं चलिए इसको समझते हैं इससे। देखिए P phi Z N upon sixty A, ठीक, इसमें ई जो होता है ये ई एम एफ होता है basically generated E M F, P number of poles होता है, ठीक है, फाई जो होता है हमारा फ्लक्स पर, पर पोल होता है, Z total number of conductors होते हैं, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर्स या number of slots into number of conductors per slot, ठीक। एन जो होता है वो रोटेशनल स्पीड यानी हमारा आरपीएम होता है, लेकिन आर्मेचर का ध्यान देंगे, rotational speed of armature RPM. A जो होता है हमारा number of parallel path in armature होता है। अब बाइंडिंग देखिए दो टाइप की होती है, तो ए इक्वल टू ऑलवेज टू होता है अगर वेव बाइंडिंग है जनरेटर की, ठीक है, वेव बाइंडिंग है तो।
और A equal to P, number of poles जितने होते हैं ए उतना ही होता है अगर लैप वाइंडिंग है तो। आगे इसको क्लियर करेंगे जब क्वेश्चन आएगा तो लैप और वेव वाइंडिंग पे अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान दीजिए जब भी अगर वेव वाइंडिंग होगा और आपसे ईएमएफ पूछेगा तो ए की वैल्यू हमेशा आपको दो पुट करनी है, और अगर लैप वाइंडिंग पूछेगा तो ए की वैल्यू हमेशा कितना रखना है, जितना पी होगा। तो बेसिकली आप देखेंगे जब लैप बाइंडिंग होता है तो ईएमएफ का फॉर्मूला यही इतने तक सीमित रह जाता है, क्योंकि पी और ए की वैल्यू आपस में कट हो जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोई डाउट होने से आप कमेंट्स करिएगा, कोई अगर डाउट है किसी क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर लिख के तो उस क्वेश्चन को आपको अच्छे से हम कोशिश करेंगे समझाने की अगर कुछ डाउट आता है तो। What is the formula to calculate back EMF of a DC motor? EMF, back EMF की गणना करने का सूत्र क्या है डीसी मोटर में? डीसी मोटर में बैक ईएमएफ क्या होता है उसका सूत्र आपसे पूछ रहा है। तो डीसी मोटर में जो बैक ईएमएफ होता है, यहाँ पे ऑप्शन है आपको देख रखा है ई बी यानी back EMF equal to V by I A R A, या ऑप्शन बी है E B equal to V I A R A, option C है E B equal to V minus I A R A, या ऑप्शन डी है V E B equal to V plus I A R A. तो इसका सही ऑप्शन क्या है, E B equal to V minus I A R A. ठीक है, E B back E M F होता है, इसकी जो फॉर्मूला होता है I A R A, V voltage है, आई ए आर्मेचर करंट है, आर ए जो है आर्मेचर रेजिस्टेंस है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the name of the part marked X in DC generator? DC generator में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? ये एक दिया है शेप आपको, इसमें एक्स से इसको डिनोट किया है, इसका क्या नाम है पूछ रहा है। ऑप्शन ए है पोल टिप, ऑप्शन बी है पोल कॉइल, ऑप्शन सी है पोल कोर, या ऑप्शन डी है पोल शू। ठीक है, तो ये क्या है, ये बेसिकली आपका पोल शू है। ठीक, पोल शू क्या होता है, पोल शू क्यों होता है अगर देखेंगे तो पोल शू जो होता है ये हमारा जो फ्लक्स होता है उसको एयर गैप में जो है स्प्रेड करने के लिए रहता है और रिलक्टेंस को रिड्यूस करने के लिए रहता है। साथ ही जो एक्साइटिंग कॉइल होती है, जो उत्तेजित कॉइल होती है हमारी, उनको सपोर्ट करने के लिए पोल शू का यूज किया जाता है। ठीक है, तो पोल शू यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। स्प्रेड आउट the flux, अगर आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है पोल शू का काम क्या है, तो spread out the flux in air gap and reduce the reluctance. Air gap में फ्लक्स को फैलाने का काम करता है, साथ ही रिड्यूस करता है रिलक्टेंस को और सपोर्ट करता है एक्साइटिंग कॉइल्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of DC generator? DC generator का नाम क्या है? देखिए हमने पीछे आपको पढ़ाया था, आ, बताया था क्वेश्चन में कि डीसी जनरेटर कितने टाइप के होते हैं। एक होता है सेल्फ एक्साइटेड और एक होता है सेपरेटली एक्साइटेड। सेपरेटली एक्साइटेड में क्या करते हैं, उसको अलग से उत्तेजित करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है शंट जनरेटर, दूसरा है सीरीज जनरेटर, तीसरा कंपाउंड जनरेटर, चौथा है सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर। तो देखिए सीरीज जनरेटर यहाँ होगा नहीं, क्योंकि सीरीज में बाइंडिंग कहीं कनेक्ट आपको दिख रहा है यहाँ पे, जैसा हमने शेप आपको बताया था सीरीज जनरेटर का कि इस तरह से अगर है हमारा आर्मेचर, तो यहाँ पे इस तरह इसकी जो बाइंडिंग सीरीज में लगी रहती है उसको सीरीज जनरेटर कहते हैं। शंट के जो है आर्मेचर के शंट में उसका फील्ड रहता है। तो ये कौन सा जनरेटर है, यहाँ आप देखिए, ये आपका जनरेटर है, ठीक है। इसको यहाँ अलग से आप देखिए एक सोर्स लगाया गया, डीसी सोर्स देके उसको एक्साइटेड किया जा रहा है, मतलब इसको एक सेपरेट सोर्स दिया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, separately excited DC generator. Separately इसको हम एक्साइटेड कर रहे हैं। आजकल नॉर्मली ये यूज नहीं होता है जनरेटर, बट ये फिगर उसी का है, ठीक है। तो सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Which energy is converted into electrical energy by generator? Generator द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? ऑप्शन ए है हीट, ऑप्शन बी काइनेटिक गति, या ऑप्शन सी है केमिकल रासायनिक एनर्जी, या ऑप्शन डी है मैकेनिकल। तो देखिए जनरेटर हमारा क्या काम करता है, जनरेटर अगर आप देखें तो क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करता है, ठीक है। जनरेटर क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करता है, लेकिन किस एनर्जी को कन्वर्ट करता है? जनरेटर को हम मूव करते हैं, ठीक है। मूव करना कौन सी एनर्जी हो गई, मैकेनिकल, ठीक है। यानी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है कौन, जनरेटर, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन डी। देखते हैं, ऑप्शन डी सही आंसर होगा। चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, जो हमारा मोटर होता है वो किस एनर्जी को किस एनर्जी में परिवर्तित करता है, आप इसको हमको कमेंट्स में बताएंगे। अगर आप वीडियो पूरा देख रहे हैं, यहाँ तक देख रहे हैं, तो ज़रूर आप कमेंट्स करके बताएंगे कि जनरेटर तो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करता है, मोटर हमारा क्या करता है, कौन सी एनर्जी को किस एनर्जी में रूपांतरित या परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What is the name of DC generator field? DC generator field का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, समझिएगा, पूरा समझ जाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। ऑप्शन ए है शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर, लघु शंट यौगिक जनरेटर, या ऑप्शन बी है long shunt compound generator, option C है differential compound generator, option D है क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए एक दिया हुआ है, अ, पोल जो, उसमें दो बाइंडिंग्स है, ठीक है। एक ये बाइंडिंग है और एक ये बाइंडिंग है। दोनों बाइंडिंग अगर आप देखेंगे तो एक बाइंडिंग थिक है, एक बाइंडिंग थिन है, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा समझते हैं। तो इसका सही आंसर पहले देख लेते हैं। यह है क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर, ठीक है। क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर है ये, कैसे है चलिए इसको आगे समझते हैं। यहाँ पर देखिए आप, ये हमारा हो गया सीरीज बाइंडिंग। इसमें दो बाइंडिंग जो दिया है, एक है हमारा सीरीज बाइंडिंग और एक है हमारा शंट बाइंडिंग, ठीक है। तो जो सीरीज बाइंडिंग होती है, ये सीरीज बाइंडिंग है। पूछेंगे आप कैसे, सीरीज बाइंडिंग जो होती है वो थिक होती है, ठीक है। तो ये वायर आपको देखिए थोड़ा मोटा मोटा दिख रहा है, इसमें बनाया है उसने, और ये है शंट बाइंडिंग, ठीक है। शंट बाइंडिंग जो होती है थिन होती है।
तो यहाँ पे आप देखेंगे इसमें, तो यहाँ पे आप फिगर में देखेंगे कि इसमें जो ऊपर में आपका सीरीज वाइंडिंग है, इसमें भी जो डायरेक्शन है फ्लक्स का ऐसे ही है, ठीक है। और जो शंट का वाइंडिंग है इसका भी अगर देखेंगे आप तो डायरेक्शन जो यहाँ अंदर में आप देख पा रहे हैं एक ही डायरेक्शन में है। तो जब हमारा इस तरह की वाइंडिंग में जो फ्लक्स प्रोड्यूस होता है, सीरीज और शंट वाइंडिंग का फ्लक्स जो होता है, यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं, इसका अगर ये निकलेगा फ्लक्स तो कैसे निकलेगा, दोनों फ्लक्स सीरीज और शंट का फ्लक्स जो होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा। तो जब एक ही डायरेक्शन में होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्यूमुलेटिव, ठीक है, उसको क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर बोलते हैं। सिमिलरली अगर इसमें यही डायरेक्शन आपको इस तरह से कर देता, ठीक है, मतलब अपोजिट यहाँ से किसी एक का, तो क्या होता आपका शंट के फ्लक्स का डायरेक्शन चेंज हो जाता, सीरीज के फ्लक्स का डायरेक्शन ये हो जाता, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप। तो जहाँ पर जो सीरीज और शंट जो दोनों के फ्लक्स होते हैं वो जब अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो उसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल कंपाउंड, ठीक है, ये डिफरेंशियल कंपाउंड हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहीं डाउट होगा तो आप बिल्कुल कमेंट्स करके बताइएगा, इस पे हम छोटा सा एक सेपरेट वीडियो बना देंगे आपके लिए, ठीक है। जो भी डाउट्स आपके होंगे, डाउट सेशन टाइप का एक वीडियो होगा तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि आपके एग्जाम्स आने वाले हैं, डाउट क्लियर रहेंगे तो आप क्वेश्चन को देखते ही ठीक कर पाएंगे आंसर। तो सिंपल सा समझ लीजिए, एक क्यूमुलेटिव कंपाउंड क्यों है, क्योंकि इसमें जो है सीरीज और शंट दोनों के फ्लक्स की डायरेक्शन एक ही है। अगर नहीं होती तो क्या होता, ये डिफरेंशियल कंपाउंड होता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the principle of DC generator? DC generator का सिद्धांत क्या है? Option A cork screw rule, option B Fleming's left hand rule, option C Fleming's right hand rule, या option D Faraday law of electromagnet की इंडक्शन, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है? Faraday law of electromagnetic induction. Faraday law of electromagnetic induction यानी फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। उम्मीद करते हैं आपको जरूर ये नियम पता होगा, नहीं पता होगा तो इसके बारे में जरूर एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि डीसी जनरेटर हमारा इसी प्रिंसिपल पे काम करता है। तो क्या है फैराडे लॉ मतलब इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का क्या नियम है अगर पढ़ेंगे तो, कि जब हम एक कंडक्टर को प्लेस करते हैं किसी वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है, हमारा वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है मान लीजिए कहीं पर, उसमें हम एक कंडक्टर को जब प्लेस करते हैं, ठीक है, इस तरह से कंडक्टर हो गया हमारा, यहाँ पे फील्ड है आपका मान लीजिए, An electromotive force is induced if the conductor circuit is closed. A current is induced which is called induced current, ठीक है। तो whenever a conductor is placed, जब एक कंडक्टर किसी वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो वो एक इलेक्ट्रो, इसमें एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो है इंड्यूस होता है, अगर कंडक्टर का सर्किट क्लोज है तो। यही है basically Faraday law of electromagnetic induction, इसी पे हमारा डीसी जनरेटर काम करता है, ठीक है।
और दूसरा फैराडे के बेसिकली देखेंगे तो रूल नंबर वन एंड टू दो स्टेटमेंट हैं। दूसरा स्टेटमेंट है the induced EMF in a coil is equal to the rate of change of flux. जो हमारा कॉइल वहाँ प्लेस किया जाता है कंडक्टर, उसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो rate of change of flux जो होता है उसके बराबर होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the formula for dynamically induced EMF. गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के लिए सूत्र क्या है? तो यहाँ ऑप्शन ने दिया है B L V volt, option B है B L sine theta volt, या ऑप्शन सी है B L V sine theta volt, या ऑप्शन डी है B L V cos theta volt. ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा आपका B L V sine theta volt. Basically एक होता है हमारा स्टैटिक ईएमएफ और एक होता है डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ। दो टाइप की ईएमएफ होते हैं, क्या होते हैं चलिए इनको समझते हैं। जो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है इसमें क्या होता है, कंडक्टर जो हमारा होता है, जैसे ये कंडक्टर आप देख रहे हैं ये स्टेशनरी होता है, मतलब ये स्थित रहता है, ये मूव नहीं करता। ठीक है, लेकिन जो हमारा फील्ड होता है, वो फील्ड जो आप देख रहे हैं ऐसे, ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता रहता है। तब इस तरह से जो इंड्यूस्ड हमारा ईएमएफ होता है उसको हम क्या कहते हैं, स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ कहते हैं। एग्जाम्पल इसका क्या है हमारा, ट्रांसफार्मर। कोई अगर आपसे पूछे कि स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ का एग्जाम्पल क्या है तो आप बोलेंगे ट्रांसफार्मर। हमारे ट्रांसफार्मर में कोई कंडक्टर तो मूव नहीं करता, उसमें क्या होता है हमारा एक बाइंडिंग से दूसरे बाइंडिंग में फ्लक्स कैसे पहुंचते हैं, इंड्यूस्ड होके, लेकिन वो स्टैटिक ही रहता है, वाइंडिंग वहाँ स्टैटिक रहता है, तो इसीलिए उसमें जो हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो स्टैटिक ईएमएफ होता है। दूसरा क्या दिया है आपको, दूसरा आपको दिया है डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ, जो आपसे क्वेश्चन में भी पूछा है। तो डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में अगर आप देखेंगे तो क्या होगा, इसमें कंडक्टर जो होता है, ये कंडक्टर आपका प्लेस है, कंडक्टर मूव करते हैं हम, यहाँ पे कंडक्टर आपका प्लेस है, ये हमारा जो बी है, बी हमारा स्टैटिक फील्ड है, मतलब सॉरी बी हमारा जो है मैग्नेटिक फील्ड है, लेकिन जो स्टेशनरी है। यहाँ पे फील्ड क्या था आपका, मूव हो रहा था, ठीक है, चेंज हो रहा था, लेकिन यहाँ पे हमारा स्टेशनरी है ये। यहाँ पे कंडक्टर प्लेस है, ठीक है, इस कंडक्टर में मान लीजिए वी अभी हमारा वोल्टेज है, ये हम एक थीटा एंगल पे इसको मूव करते हैं कंडक्टर को, तो इसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा उसको हम डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ कहते हैं। मतलब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हमारा स्टैटिक है, लेकिन जो मैग्नीट्यूड है उसका, कंडक्टर जैसे जैसे मूव हो रहा है तो उसका मैग्नीट्यूड चेंज होता रहता है मैग्नेटिक फ्लक्स का, तो ईएमएफ इंड्यूस होता है और इसी ईएमएफ को हम क्या कहते हैं, dynamically induced EMF as DC and AC generator. हमारा जो जनरेटर होता है इसमें क्या होता है, हमारा फील्ड तो हमने क्या है, फील्ड वाइंडिंग तो हमारा स्टैटिक रहता है ना, लेकिन जो कंडक्टर रहता है उसका वो मूव करता है, और जैसे जैसे वो मूव करता है उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है, तो इसलिए उसको हम डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which rule is use to find direction of magnetic field. चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? Option A cork screw rule, option B right hand palm rule, option C Fleming left hand rule या option D Fleming's right hand rule. ठीक है, इसका सही ऑप्शन क्या है आपका? Fleming's right hand rule. Next question देखेंगे, What is the name of the part of DC generator. DC generator के भाग का नाम क्या है? ये आपको पार्ट दिया हुआ है, इसका नाम क्या है? Option A stator, option B pole core या ऑप्शन सी पोल शू या ऑप्शन डी योक या फ्रेम। तो ये क्या है? ये फ्रेम है, ये हमारा डीसी जनरेटर का फ्रेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, How many parallel path in duplex lap winding of a four pole DC generator. Four pole DC generator के डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग में कितने समानांतर पथ हैं? ठीक है, फोर पोल आपको दिया रखा है, डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग है। पीछे अगर आपने देखा होगा तो हमने वेव और लैप बाइंडिंग के बारे में आपको बताया था। एक हो गया सिंप्लेक्स लैप बाइंडिंग, एक हो गया डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग। तो इसमें ऑप्शन ए दिया है चार, ऑप्शन बी है छः, ऑप्शन सी है एट, ऑप्शन डी है ट्वेल्व। इसका सही ऑप्शन क्या होगा? एट। कैसे होगा चलिए बताते हैं। देखिए, एक होता है हमारा सिंप्लेक्स लैप बाइंडिंग, ठीक है। सिंप्लेक्स लैप बाइंडिंग में क्या होता है? Parallel path between the brush is equal to the number of poles. ठीक है, हमने बताया था ना लैप बाइंडिंग में P इक्वल टू ए होता है, जहां P पोल है, A है पैरेलल पाथ यानी समांतर पथ। ठीक है, तो P बराबर A होता है। यहाँ आपको क्या दिया है? P equal to चार दिया है। सिंप्लेक्स लैप बाइंडिंग होता तो क्या होता? आंसर चार होता। यहाँ डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग है तो क्या होगा? दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कितना आएगा आंसर? आठ आएगा। डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग में क्या होता है? In which the number of parallel path between the brush is twice the number of poles. ठीक है, इसमें क्या होगा? डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग जैसे हो गया तो जितने नंबर ऑफ पोल्स हैं उसका ट्वाइस हो जाएगा। ठीक है, A equal to two into P. ठीक, next question, name the part of DC generator. DC generator के भाग का नाम बताइए। ऑप्शन ए है side end plate, option B pole shoe lamination, option C commutator segment या option D armature core lamination. तो इसका सही आंसर क्या है? Armature core lamination. ये आपको जो दिया हुआ है पार्ट ये क्या है? आर्मेचर है बेसिकली, इस तरह से उसकी लेमिनेटेड जो कोर रहती है इनके बीच में हमारी वो वाइंडिंग्स रहती हैं। तो ये आर्मेचर कोर लेमिनेशन की इमेज आपको दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how interpoles are connected in a DC generator. DC generator में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? ऑप्शन ए है in series with armature, armature के साथ सीरीज में। ऑप्शन बी है in parallel with armature, armature के साथ समांतर में। ऑप्शन सी है in series with shunt field, shunt field के साथ सीरीज में। या ऑप्शन डी है in parallel with shunt field, shunt field के साथ समांतर में। तो इसका सही आंसर क्या है? आर्मेचर के साथ सीरीज में जुड़े होते हैं। इंटरपोल जो हमारे होते हैं, यहाँ पे आप इमेज में देखिए इस तरह से ये जूम कर देते हैं थोड़ा सा तो आपको क्लियर होगा। इंटरपोल हमारे, ये देखिए ये आर्मेचर है, इसके साथ इस तरह से सीरीज में इंटरपोल हमारे जुड़े रहते हैं, ठीक है। ये मेन पोल है हमारा, ये इंटरपोल है, ठीक। इंटरपोल बाइंडिंग कैसे हो गई फिर आर्मेचर के साथ सीरीज में, ठीक है। उम्मीद करते हैं क्लियर हो रहे होंगे डाउट्स आपके। कोई भी डाउट्स आने से या कोई आपका सजेशन है या कुछ भी है तो आप कमेंट्स में हमको बता सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पे आप देखेंगे इंटरपोल्स का काम क्या-क्या होता है, ठीक है। इंटरपोल्स अगर ये भी पूछ सकता है ना आपसे कि इंटरपोल का क्या काम होता है, तो इंटरपोल का अगर आप देखेंगे तो इस तरह से काम होता है कि ये जो है neutralisation of cross magnetisation due to armature reaction. Armature reaction की वजह से जो क्रॉस मैग्नेटिज्म है उसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं। स्पार्किंग जो होता है कम्यूटेटर में उसको ये लोग रिड्यूस करते हैं, इंटरपोल से हम रिड्यूस कर लेते हैं उसको। साथ ही साथ counter and cancel reactance voltage in the coil undergoing commutation, जो कम्यूटेशन के अंदर जो कॉइल रहती है उसके कैंसिल कर देते हैं रिएक्टेंस वोल्टेज को। तो इसका मेन अगर देखेंगे तो ये क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछा जाता है। इंटरपोल जो है रिड्यूस करते हैं स्पार्किंग एट कम्यूटेटर्स, ठीक है, कम्यूटेटर सेगमेंट में स्पार्किंग को रिड्यूस करते हैं। और दूसरा है न्यूट्रलाइजेशन ऑफ क्रॉस मैग्नेटाइजेशन, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the necessity of residual magnetism in a self excited DC generator. एक स्व उत्तेजित डीसी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्या है? ऑप्शन ए है बिल्डअप the voltage, voltage का निर्माण करने के लिए। ऑप्शन बी है reduce the field current, field current कम करने के लिए। ऑप्शन सी है reduce armature current, armature current कम करने के लिए। या ऑप्शन डी है मेंटेन कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज, नियत वोल्टेज आउटपुट बनाए रखने के लिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? वोल्टेज, बिल्डअप वोल्टेज के लिए हमारा जो है रेजिडुअल मैग्नेटिज्म की ज़रूरत होती है सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर में, अदरवाइज हमारा डीसी जनरेटर सेल्फ एक्साइटेड नहीं हो पाएगा। अभी क्या होता है रेजिडुअल मैग्नेटिज्म, चलिए समझते हैं। थोड़ा सा जूम कर देते हैं तो आपको क्लियरली, ठीक है। तो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म डीसी जनरेटर में होता है रिमेनिंग मैग्नेटिज्म। जब हमारा जनरेटर ऑपरेशन में नहीं होता है तो उसके जो फील्ड के पोल्स होते हैं उसमें एक मैग्नेटिज्म कुछ रह जाता है, उसी को हम बेसिकली रेसिडुअल मैग्नेटिज्म कहते हैं। और ये एसेंशियल होता है जनरेटर के बिल्डअप वोल्टेज के लिए, जिससे वो सेल्फ स्टार्ट होकर ऑपरेट हो सकता है। अगर रेजिडुअल मैग्नेटिज्म नहीं होगा तो क्या होगा, जनरेटर हमारा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा और हमें उसके लिए उसे कहीं से एक्स्ट्रा सोर्स देके एक्साइट करना पड़ेगा, तभी जाके हमारा जनरेटर स्टार्ट कर पाएगा, अदरवाइज वो स्टार्ट नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए हमारे जो जनरेटर होते हैं उसमें रेजिडुअल मैग्नेटिज्म होता है। तो हमारा जब जनरेटर चल नहीं रहा होता है तो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म ऑलरेडी वहाँ जो है उनकी पोल्स, फील्ड के जो पोल्स होते हैं उसमें अवेलेबल रहता है, जिसकी वजह से जनरेटर हमारे सेल्फ एक्साइटेड होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which are the two points that the brush contact resistance measured in DC machine? DC मशीनों में वो कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं? ठीक है, किस बिंदु पर आपके ब्रश कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस को मेजर किया जाता है? ठीक है, ऑप्शन ए है resistance between the opposite brushes, option B है resistance between brush and commutator riser, brush और कम्यूटेटर राइजर के बीच प्रतिरोध, ऑप्शन सी है resistance between brush and commutator, brush और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध, या ऑप्शन डी है resistance between brush and armature conductor, brush और आर्मेचर कंडक्टर के बीच प्रतिरोध। तो इसमें आप देखेंगे इसका सही आंसर जो है बिटवीन ब्रश एंड कम्यूटेटर। हमारा ब्रश क्या होता है, कम्यूटेटर के ऊपर लगा रहता है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस कहाँ मेजर करेंगे, कम्यूटेटर और ब्रश के बीच में ही करेंगे। कैसे लगा होता है उसका अरेंजमेंट यहाँ पिक्चर से क्लियर समझिए। ये हमारा होता है रोटर, ठीक है, रोटर की कॉइल्स है, ये हमारा लगा होता है, ये शाफ्ट हो गया, ये है कम्यूटेटर, ये दोनों ब्रश हैं, ठीक है। ये दोनों ब्रश यहाँ लगे हुए हैं, किस पे लगे हुए हैं, कम्यूटेटर पे। तो हम इसके रेजिस्टेंस को अगर मेजर करना है तो कि संपर्क रेजिस्टेंस, कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस, तो किसके साथ है, संपर्क में है, कम्यूटेटर के साथ है। तो ब्रश जब कम्यूटेटर के साथ संपर्क में है तो कम्यूटेटर और ब्रश के बीच ही रेजिस्टेंस हम मेजर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which voltage drop is indicated in the portion marked as X. किस वोल्टेज ड्रॉप को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है। ये आपको फिगर दिया हुआ है, इसमें आपका देखिए लोड करंट है और ये टर्मिनल वोल्टेज है, इनके बीच की एक कर्व प्लॉट किया गया है, एक ग्राफ प्लॉट किया गया है, ये फुल लोड करंट है बी पॉइंट पे, ठीक है। तो ये पूछ रहा है जो एक्स है वो क्या है, तो अगर ये फुल लोड करंट है तो ये क्या है, फुल लोड वोल्टेज नहीं, फुल लोड वोल्टेज तो नहीं है वो, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप वो भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपसे पूछ रहा है ये डिफरेंस, तो ये वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं है, आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप या शंट फील्ड वोल्टेज ड्रॉप, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप। ये बेसिकली जो इतना पार्ट है आर्मेचर रिएक्शन की वजह से जो ड्रॉप होता है वो ये ड्रॉप है, इसीलिए इसको आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the compound generator if the shunt field is connected in parallel with armature. ठीक है, यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है, शंट फील्ड जो है आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड है, तो वो कौन सा जनरेटर होगा। पिछला क्वेश्चन अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आंसर आपके दिमाग में आ गया होगा। ऑप्शन ए है long shunt compound, option B है क्यूमुलेटिव कंपाउंड, ऑप्शन सी है डिफरेंशियल कंपाउंड, या ऑप्शन डी है शॉर्ट शंट कंपाउंड। चलिए अगर आंसर आ गया है तो आप सीधे कमेंट में अपने मन में सोच लीजिए, देखिए आपका आंसर सही होता है कि नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है, शॉर्ट शंट कंपाउंड। ठीक है, कैसे होता है यहाँ पर आप देख लीजिए। शॉर्ट शंट कंपाउंड में क्या होता है, जो हमारा शंट होता है बेसिकली शंट फील्ड, वो हमेशा आर्मेचर के समांतर में इस तरह से जुड़ा रहता है। ठीक है, ये आपका डिफरेंशियल शॉर्ट शंट कंपाउंड हो गया, इस तरह से जुड़ा है तो ये क्यूमुलेटिव शॉर्ट शंट कंपाउंड हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, why the armature core of a DC generator is laminated. क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर को लैमिनेटेड किया जाता है? ऑप्शन है reduce the copper loss, option B reduce the friction loss, option C reduce the hysteresis loss, या option D reduce the eddy current loss, भंवर धारा हानि को कम करने के लिए। तो इसका सही ऑप्शन क्या है आपका? Reduce the eddy current loss. भंवर धारा हानियों को कम करने के लिए हमारा जो जनरेटर के आर्मेचर कोर को पतले पतले लेमिनेशन से बनाया जाता है, जिससे भंवर धारा हानियों को कम किया जा सके। चलिए ये क्वेश्चन आपसे इसे हम पूछते हैं कि हिस्टेरिसिस हानि जो होती है इसको कम करने के लिए हम क्या स्टेप्स लेते हैं। अगर आपको पता है तो ज़रूर आप कमेंट्स में हमको बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why armature resistance of a DC generator is very low. DC generator का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों होता है? ऑप्शन ए है रिड्यूस आर्मेचर करंट, आर्मेचर धारा को कम करने के लिए। ऑप्शन बी है reduce armature voltage drop, armature के वोल्टेज ड्रॉप को कम करने के लिए। ऑप्शन सी है run armature with less weight, कम वजन के साथ आर्मेचर को चलाने के लिए। या ऑप्शन डी है reduce the temperature of armature, armature का तापमान कम करने के लिए। तो क्यों होता है प्रतिरोध कम हमारा? इसका सही ऑप्शन है रिड्यूस आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप। ठीक है, डीसी जो हमारा होता है डीसी जनरेटर, उसका आर्मेचर रेजिस्टेंस लो रहता है, जिससे वोल्टेज ड्रॉप लो हो हमारा जनरेटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why the DC generator should run in clockwise direction only. DC generator को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? ऑप्शन है protect brushes from damage, brush को नुकसान से बचाने के लिए। ऑप्शन बी है प्रोटेक्ट the residual magnetism, अवशिष्ट चुंबकत्व को बचाने के लिए। ऑप्शन सी है avoid short circuit in armature, armature में शॉर्ट सर्किट से बचने के लिए। या ऑप्शन डी है avoid overloading of generator, generator को ओवरलोड से बचाने के लिए। तो इसका सही आंसर है प्रोटेक्ट the residual magnetism. ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसलिए रखते हैं कि जिससे हमारा रेजिडुअल मैग्नेटिज्म जो है, जो कि जनरेटर को सेल्फ एक्साइट करने के लिए ज़रूरी होता है, पीछे जैसे हमने आपको बताया था, उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why compensating winding is provided in large DC generator. बड़े डीसी जनरेटर में कंपनसेटिंग बाइंडिंग क्यों प्रदान की जाती है? कंपनसेटिंग बाइंडिंग क्यों प्रदान की जाती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन ए है कनेक्ट मोर लोड्स, अधिक लोड को कनेक्ट करने के लिए। ऑप्शन बी है रिड्यूस कम्यूटेशन इफेक्ट, कम्यूटेशन प्रभाव को कम करने के लिए। ऑप्शन सी है neutralise armature reaction effect, armature प्रतिक्रिया प्रभाव को न्यूट्रलाइज करने के लिए या बेअसर करने के लिए। ऑप्शन डी है increase the efficiency of generator, generator की दक्षता को बढ़ाने के लिए। तो किस लिए लगाते हैं compensating winding? Neutralise armature reaction effect, armature जो प्रतिक्रिया प्रभाव होता है उसको बेअसर करने के लिए कंपनसेटिंग बाइंडिंग लगाई जाती है। कैसे लगी होती है, चलिए यहाँ इमेज में देखते हैं। ठीक है, इस तरह से आप देखेंगे ये हमारा जो होता है कंपनसेटिंग वाइंडिंग यहाँ पे हमारी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। मेन वाइंडिंग होती है हमारी यहाँ पे, फील्ड वाइंडिंग होती है, यहाँ पे हम कंपनसेटिंग वाइंडिंग दे देते हैं जिससे हम आर्मेचर रेजिस्टेंस, आर्मेचर रिएक्टेंस के इफेक्ट को जो है कम कर सकें। क्वेश्चन नंबर 25 है, what is the reason of for DC generator fails to build up voltage. DC generator के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है, ठीक है। ऑप्शन ए आपको दिया लूज ब्रश कॉन्टैक्ट, ढीले ब्रश कॉन्टैक्ट। ऑप्शन बी है armature resistance is more, armature प्रतिरोध अधिक हो जाना। ऑप्शन सी है field resistance is above critical resistance, field प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध से ऊपर होना। ऑप्शन डी है prime mover is running at above rated speed, prime mover rated गति से ऊपर चल रहा है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन सी, फील्ड रेजिस्टेंस जब क्रिटिकल रेजिस्टेंस से ऊपर हो जाता है हमारा, तो जो हमारा डीसी जनरेटर है वो वोल्टेज निर्माण करने में विफल हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, field resistance above critical resistance, field resistance जब भी क्रांतिक प्रतिरोध यानी क्रिटिकल रेजिस्टेंस से ऊपर हो जाता है यानी ज़्यादा हो जाता है तो हमारा डीसी जनरेटर वोल्टेज निर्माण करने में विफल हो जाता है। इस क्वेश्चन को आपसे उल्टा भी पूछ सकता है कि क्या होता है अगर फील्ड रेजिस्टेंस क्रिटिकल रेजिस्टेंस से ज़्यादा हो, तो उसमें ऑप्शन आपका क्या रहेगा कि डीसी जनरेटर वोल्टेज निर्माण नहीं कर पाएगा, DC generator fails to build up voltage. उस ऑप्शन को आपको सही कर देना है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। उम्मीद करते हैं 25 के 25 क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। कोई क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आया है तो आप बिल्कुल कमेंट्स करके बता सकते हैं। आपकी और कोई सजेशंस है, आपके कोई सुझाव हैं, कोई आपकी जो भी हैं वो आप कमेंट्स करके हमको बताइए। वीडियो कैसा लगा बताइए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। साथ ही अगला बोनस क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में हमको दीजिए। बोनस क्वेश्चन है, which generator can not start if there is no residual magnetism. जो हमने आपको पढ़ाया है उसी में से क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा है तो ज़रूर आपको क्वेश्चन का आंसर आ रहा होगा। ऑप्शन ए है series generator, option B shunt generator, option C separately excited generator, option D all of the above. ठीक है, कौन से जनरेटर में कौन सा जनरेटर स्टार्ट नहीं होगा अगर वहाँ पर रेजिडुअल मैग्नेटिज्म नहीं है, वो आपको बताना है। चलिए उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, आपको सारी वीडियोज इसी पे मिल जाएंगी। इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर, प्लम्बर, सारे जितने भी सीरीज हैं आपके ITI CBT exams से रिलेटेड या अप्रेंटिस से रिलेटेड, गवर्नमेंट जॉब से related, totally ITI based YouTube channel है आपके लिए। ITI के बच्चों को कोई दिक्कत ना हो उसके लिए चैनल बनाया गया है, जिससे उनको समय समय पर सारी अपडेट, जेन्युइन अपडेट मिलती रहे। इस चैनल पर दी गई कोई भी एक भी जानकारी गलत नहीं होती है, सारी जानकारी वेल वेरीफाइड एंड ट्रस्टेड होती है, तो आप पूरी तरीके से ट्रस्ट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को भी और वीडियो को भी, जिससे इस चैनल की ग्रोथ हो सके और साथ ही साथ हम और आपके लिए और अच्छे अच्छे कंटेंट ला सकें। Thank you so much.